Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे motherson Sumi सिस्टम लिमिटेड के बारे में। सो गाइस, motherson Sumi में यहाँ पर गिरावट कहाँ ख़त्म होगी, यहाँ पर आज हम डिस्कस करेंगे और इसका सपोर्ट लेवल क्या हो सकता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही गाइस यहाँ पर बड़ा टारगेट भी दिया गया है motherson Sumi में, तो वो भी हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो गाइस यहाँ पर वीडियो को एंड तक देखना और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो गाइस यहाँ पर चलते हैं सीधा motherson Sumi के ऊपर। So guys Motherson Sumi system limited एक दमदार स्टॉक है और इसके बारे में मैंने काफ़ी सारे वीडियोस में बना चुका हूँ और रिजल्ट्स इसके ख़राब रहे थे गाइस, और उसके बाद एक गिरावट यहाँ पर हमें देखने को मिली थी और हमने भी कुछ लेवल्स इसमें ड्रॉ किए थे, उन लेवल्स के बेसिस में इसमें गिरावट थी। और एक दमदार शेयर है, दमदार कंपनी है, मैं इसीलिए इसे अच्छा मानता हूँ क्योंकि अगर देखा जाए तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से इससे अच्छा स्टॉक आपको नहीं मिलेगा। तो ईवी व्हीकल्स के साथ इसका एक इम्पोर्टेंट कनेक्शन है। तो कनेक्शन कैसा है? तो गाइस यहाँ पर ये जो पार्ट्स बनाते हैं ईवी व्हीकल्स के लिए पार्ट्स बनाते हैं और दुनिया में टॉप टेन अगर ईवी व्हीकल्स की अगर कंपनियाँ देखोगे तो टॉप टेन में से सात से आठ कंपनियों को अपना यहाँ पर ये प्रोडक्ट बेचते हैं, तो काफ़ी बड़ी बात है। यहाँ पर इनके जो यहाँ पर सीईओ है, जो इनके चेयरमैन हैं, उन्हीं ने उन्हीं ने ये स्टेटमेंट दिया था। और अभी अगर देखें तो काफ़ी स्टॉक गिर गया है डिमर्जर के आ, की न्यूज़ के बाद, तो काफ़ी तगड़ा गिरा था। और यहाँ पर एक सौ छाछठ रुपये पैंसठ पैसे पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और क्लोजिंग इसने दी है एक सौ छाछठ रुपये पैंसठ पैसे पर। और स्टॉक अगर देखा जाए दो रुपये पैंतीस पैसे तक स्टॉक में गिरावट आज हमें देखने को मिल रही है। तो गाइस एज एस्पेक्ट एक गिरावट हमें कल भी देखने को मिल सकती है और कुछ दिन हो सकता है गिरावट ही रहे। और जब तक जो हम लेवल बताने वाले हैं वहाँ तक पे सपोर्ट ले सकता है, उसे भी अगर ब्रेक कर देगा तो गिरावट ही गिरावट आएगी। तो 1.39% के साथ स्टॉक गिरा है। तो चार्ट पे चलते हैं गाइस। तो चार्ट में मैं कल के लिए कुछ लेवल्स आपके साथ शेयर करूँगा और कल के अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हो तो motherson Sumi में मौका बन सकता है। तो यहाँ पर फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर हम बात करेंगे और आज अगर देखा जाए तो स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिली है, काफ़ी ज़्यादा स्टॉक गिर गया है। बट यहाँ पर ये लेवल्स अगर देखो तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सपोर्ट लिया है स्टॉक ने और एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट का गेम चल रहा है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल है, यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल है। तो रेजिस्टेंस और सपोर्ट का लेवल यहाँ पर गेम चल रहा है गाइस और काफ़ी टाइम से।
देख लो तो यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है। फिर उसके बाद इस पर्टिकुलर लेवल पे इसे एक रिजेक्शन मिला और फिर यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लिया, फिर सपोर्ट लिया, फिर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लिया। तो एक अपसाइड डाउन मोमेंटम हमें यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और हम वेट कर रहे हैं गाइस कि यहाँ पर अगर अपसाइड डाउन मोमेंटम है तो यहाँ पर भी ये ऊपर जाने की पूरी कोशिश इसकी रहने वाली है। तो यहाँ पर अगर ब्रेकआउट हमें मिल जाता है तो एक बड़ा मोमेंट यहाँ पर आ सकता है, बड़े लेवल की ओर एक स्टॉक जा सकता है, लगभग 170 से 180 तक ये जा सकता है, एक पर तो ये ट्रेड कर ही रहा है। तो आज तो स्टॉक गिरा है यहाँ पर से, तो यहाँ पर जाने की पूरी कोशिश इसकी रहेंगी। ये तो इंट्राडे का लेवल्स मैंने बताया, but as a long term के हिसाब से स्टॉक में गिरावट पॉसिबल है गाइस, क्योंकि एक यहाँ पर रिजेक्शन है, यहाँ पर रिजेक्शन है, तो दो स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन ऐसे मिले हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो ट्रेड लाइन बनाई है, ये मैं सपोर्ट लेवल इसे मानता हूँ। मैं क्यों इसे सपोर्ट लेवल मानता हूँ वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक में एक गिरावट यहाँ पर आई थी और यहाँ से स्टॉक में एक बढ़त हमें देखने को मिली, एक कंटिन्यूएशन देखने को मिला। यहाँ पर स्टॉक अच्छा बढ़ा और यहाँ पर रिजेक्शन लेके सीधा ये नीचे की ओर आया। तो यहाँ पर इसीलिए गाइस यहाँ पर रिजेक्शन है, यहाँ पर ब्रेकआउट है, क्योंकि कंसोलिडेट किया था, यहाँ पर कंसोलिडेट किया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर एक रिजेक्शन आया, फिर यहाँ पर कंसोलिडेट किया। तो कई बार यहाँ पर अगर देखो तो इस पूरे पैटर्न में यहाँ पर कंसोलिडेट है, यहाँ पर है, फिर नीचे के लेवल्स पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। तो इन इसीलिए मैं इसे एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल मान रहा हूँ। हो सकता है कि एक डबल टॉप जैसा, डबल बॉटम जैसा पैटर्न बने, यहाँ पर ऊपर गया, रिटेस्ट करके ऊपर जाए, मैं ऐसा मान रहा हूँ गाइस। तो यहाँ पर हर चीज़ को लेके चलना पड़ता है और यहाँ पर मुझे लग रहा है कि सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है, तो देखते हैं क्या होता है। और गाइस यहाँ पर बड़े आगे तो ये लेवल मैं आपके साथ एक बार बता देता हूँ, एक सौ तिरपन रुपये का लेवल है, यहाँ से गिरावट तो पॉसिबल है। और दस रुपये तक स्टॉक में यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर, और 5.66% के हिसाब से स्टॉक गिरा है गाइस। और वही अगर देख लें तो एक महीने में सोलह रुपये पिचानवे पैसे तक स्टॉक में एक गिरावट है 9.23% के हिसाब से। और वही अगर देखें तो छः महीने में भी स्टॉक यहाँ पर सैंतालीस रुपये पैंसठ पैसे तक यहाँ पर गिर चुका है। और twenty two point twenty four percent के हिसाब से एक गिरावट हमें स्टॉक में देखने को मिल रही है। और आज क्या हुआ है, यहाँ पर मार्केट कैप क्या है, तो मार्केट कैप स्टॉक का पिचहत्तर पॉइंट पंद्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, जो इसे एक मिड कैप स्टॉक बनाता है। पी रेशियो इसका क्या है, तो पी रेशियो भी 35.88 का पी रेशियो है। डिविडेंड स्टॉक 0.90% का देता है। आज की अगर बात कर ले स्टॉक में एक्चुअल में हुआ क्या, तो यहाँ पर 170 पे ओपन हुआ था, 171.15 का हाई लगाया और सीधा लो लगा दिया 166.05 रुपीज़ के आसपास। तो यहाँ पर हाई भी हमने देख लिए हैं और लो भी हमने देख लिया है।
अब बात करते हैं फिफ्टी टू वीक्स के हाई और फिफ्टी टू वीक्स के लो की। दो सौ बहत्तर रुपये पिचासी पैसे के आसपास का हाई आपको देखने को मिल जाएगा। एक सौ चौंसठ रुपये सत्तर पैसे का लो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो गाइस हाइस और लो हमने यहाँ पर देख लिए हैं। अब बढ़ते हैं आगे और यहाँ पर टारगेट क्या दिया गया है Motherson Sumi में, तो आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने 185 के आसपास का टारगेट दिया है। तो गाइस यहाँ पर ये टारगेट तो दे देते हैं बट सपोर्ट नहीं बताते हैं। तो मैंने जो सपोर्ट बताया है वहाँ पर पॉसिबल है कि ये सपोर्ट ले सकता है। रेजिस्टेंस लेवल भी 176 के आसपास भी आज देखने को मिले थे, बट यहाँ पर सपोर्ट लेवल अगर देखो तो यहाँ पर 166 पर इसने क्लोजिंग आज दी है। और यहाँ पर अगर देखा जाए 165 के आसपास इसने रिस्पेक्ट किया है, 162 और 165 के आसपास। और वही गाइस अगर देखें प्राइस परफॉर्मेंस हल्का बढ़ा, फिर सीधा गिर गया है नीचे की ओर। कुछ इस तरीके का है। थ्री इयर्स की मैं बात करूँ तो थोड़ा बड़ा है, फिर सीधा डाउन है। वही अगर देखो वन वीक का seven point sixty five percent ये माइनस में है, twelve point thirteen percent minus में है, थ्री मंथ्स का thirty one point eighty three percent minus में है और ईयर ऑन हाफ का twenty five point forty one percent minus में है, वन ईयर का यहाँ पर twenty six point sixty eight percent minus में है। सिर्फ और सिर्फ थ्री इयर्स का ये प्लस में है twenty seven point thirty eight percent. और यहाँ पर अगर देखा जाए ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज 49 लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। यस्टरडे की अगर बात करें तो 42 लाख का ट्रेड वैल्यू और 17 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन वीक के एवरेज में 82 लाख का ट्रेड वैल्यू और 29 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन मंथ के एवरेज में अगर देखो 68 लाख का ट्रेड वैल्यू और 29 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी अगर आप देखो तो 95% जो लोग हैं गाइस वो बिल्कुल यहाँ पर बाय के लिए कंसिडर कर रहे हैं और 5% लोग की ओर से कहा जा रहा है यहाँ पर सेल के लिए। तो अभी भी बाय के लिए कहा जा रहा है तो पॉजिटिव ही है। तो गाइस यहाँ पर Motherson Sumi के लिए मैं श्योर हूँ कि ये स्टॉक बढ़ सकता है। सपोर्ट लेवल मैंने बता दिया है और गिरावट कहाँ खत्म हो सकती है वो मैंने बता दिया है। सो गाइस वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.